नमस्कार दोस्तों, मैं निसार सर आपके लिए Rajasthan Police से जुड़ी जानकारी लेके आया हूँ। सरकार बार बार गुमराह कर रही है। दो साल से Rajasthan Police की भर्ती आने की संभावना थी, लेकिन अभी तक वैकेंसी नहीं आ पाई है, क्योंकि सरकार इस वैकेंसी को बार बार लटका रही है ताकि चुनाव के वक्त नज़दीक इस वैकेंसी को निकाला जाए तो चुनावी फ़ायदा हो इससे। देखो, मेरा मकसद किसी सरकार पर आरोप लगाना है, राजनीति करना नहीं है। मैं Rajasthan Police भर्ती कांस्टेबल जो काफ़ी दिनों से संभावित है उसके बारे में आपको बता रहा हूँ। तो उससे पहले मैं आपको पूरी जानकारी दूँ, उससे पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल को निसार सर को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल का बटन है उसको टिक कर दीजिए ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो जब भी मिले तो आप को नोटिफिकेशन मिल जाए ताज़ा भर्ती की जानकारी के बारे में। तो चलिए चलते हैं, आप आपको बताते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि सबसे पहले इसमें ये अखबार में एक न्यूज़ आई थी कि Rajasthan Police में 10,500 कांस्टेबल की भर्तियां होंगी। कई कई अखबारों में ये न्यूज़ आई थी कि पचपन सौ होंगी, लेकिन वो राजस्थान पत्रिका ने भी गलती मान ली है। वो दस हज़ार से ऊपर वैकेंसी दिखा रहे थे, दस हज़ार पाँच सौ कुछ दिखा रहे थे, लेकिन वो उन्होंने गलती से टाइप कर दिया था और उसकी उन्होंने माफ़ी भी बाद में अखबार में अभी सितंबर 16 अगस्त के अखबार के अंदर राजस्थान पत्रिका में आपको उसकी माफ़ी मिल जाएगी। उसमें लिखा हुआ है कि गलती से ये दस हज़ार पाँच सौ छाप दी गई थी, लेकिन सरकार है इसको दो चरणों में करना चाहती है। आखिर पैसे कमाने का भी तो आइडिया है सरकार का। इसको पचपन सौ वैकेंसी है वो सरकार एक बार में निकाल रही है, और जिसमें आपको मैं दिखाता हूँ कहाँ कितने पोस्ट खाली हैं। सीकर में तिहत्तर पोस्ट अभी खाली हैं, झुंझुनू में सौ, चूरू में एक सौ छियासी, कुल तीन सौ उनसठ पोस्ट है वो खाली है। अभी वैकेंसी काफ़ी दिनों से लंबी चल रही है और सरकार इस पर सबसे अभी वेटिंग में सबसे ज़्यादा इसी भर्ती की बच्चों को ज़रूरत है, इसकी सबसे ज़्यादा वेटिंग चल रही है अभी। और एसआई की जो Rajasthan Police एसआई में जो वैकेंसी आई थी वो अभी तक पेंडिंग चली रही है, उसका अभी कोई एग्ज़ाम वगैरह कोई संभावना नहीं है। मई में जो एग्ज़ाम होना था अभी सितंबर चल रहा है, देख लो, अभी तक उसकी कोई संभावना नहीं है। लेकिन अभी सरकार, अभी उम्मीद की जा रही है कि सरकार का कार्यकाल बहुत कम बचा है तो वह जल्दी इन भर्तियों को स्टार्ट करने वाली है। ये देखो पचपन सौ कांस्टेबल की भर्ती, ये भी अभी न्यूज़ में आई थी अभी कुछ दिनों पहले, लेकिन अभी तक इस भर्ती की संभावना कम ही लग रही है, क्योंकि सरकार की तरफ से बार बार ये कहा जा रहा है कि भर्ती आएगी आएगी, पता नहीं कब आएगी, लोगों की उम्र निकलती जा रही है, लेकिन ये रिक्वायरमेंट नहीं आई है। बच्चे अभी क्या है कि अफवाहों में न आए, कई कोचिंग सेंटर वाले अफवाह उड़ा देते हैं कि अभी भर्ती आने वाली, बस फॉर्म स्टार्ट होने वाले इसी हफ्ता, जिसके चक्कर में उनके बैच स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये अफवाहों में ना आए बिल्कुल भी। आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को लाइक कर लिए, कर लीजिए। जब भी वैकेंसी आएगी, कित, कितनी तारीख से फार्म स्टार्ट है, कितनी फॉर्म फीस है, कब तक आप भर सकते हो, कितनी उम्र होनी चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कितने कितने नंबर का पेपर होगा, सब जानकारी आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आपको देता रहूँगा। बस आप इस यूट्यूब चैनल को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, ये रेड कलर का आपको बटन मिलेगा, नीचे सब्सक्राइब नाम लिखा हुआ है, उस पर आप क्लिक कर लीजिए ताकि भविष्य में आपको सभी जानकारियाँ मेरे अपलोड करते आपको मिल जाएँ। तो दोस्तों, अभी संभावना है कि सितंबर के अंदर अंदर ये Rajasthan Police के फॉर्म में कांस्टेबल के स्टार्ट होने वाले हैं। और ये मत सोचना कि दस हज़ार पाँच सौ कुछ वैकेंसी आएंगी, इसमें पचपन सौ पोस्ट ही आएंगी। सरकार का मानना है कि इनको वैकेंसी को दो बार किया जाए ताकि बच्चों को डबल फ़ायदा मिले और पैसे भी डबल फ़ायदा मिले। धन्यवाद दोस्तों, आगे जब भी नई जानकारी होगी मैं आपको पहुंचाता रहूँगा। मेरे वीडियो को लाइक व शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मैं आपको रोचक जानकारियाँ हैं वो देता रहूँ। धन्यवाद।